नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Bar council of India के उन चार नियमों की जिनकी वजह से लॉ स्टूडेंट्स की टेंशन बढ़ी हुई है। आखिरकार बार काउंसिल ने ऐसे कौन से वो चार नियम निकाल दिए हैं जिसकी वजह से लॉ स्टूडेंट्स को अब लॉ की पढ़ाई में मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। उनके इस सर्कुलर से लॉ में प्रॉब्लम आ सकती है, उनकी डिग्री खतरे में पड़ सकती है। अगर उन्होंने Bar council of India की ये गाइडलाइन फॉलो नहीं की तो यहाँ तक उनकी डिग्री भी छीनी जा सकती है। तो क्या है वो चार नियम जिनकी वजह से इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी का माहौल क्रिएट हो गया है? आखिरकार एक क्वेश्चन भी है कि ये जो नियम लागू होते हैं वो लॉ कॉलेजेस में स्टार्टिंग से लागू होने चाहिए, स्टूडेंट के ऊपर ही सारा बर्डन क्यों? हर चीज़ की सफाई स्टूडेंट को ही देनी क्यों है? हालांकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो स्टूडेंट को सफाई देनी पड़ सकती हैं, जैसे कि अब आप चार साल तक पूरी लॉ की तीन साल तक पढ़ाई कीजिए, आप एक से लेकर छः सेमेस्टर तक निकालिए उस या फिर बी एल एल बी में पाँच साल तक की पढ़ाई कीजिए और पाँच साल बाद अगर आपको एक ऐसा झटका मिले कि नहीं आपकी डिग्री जो है वो सन आप Bar council के द्वारा या आपके यूनिवर्सिटी के द्वारा नहीं रोक दी गई है, तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, इतनी मेहनत के बाद अगर कोई डिग्री लेता है, एक ग्रेजुएशन की डिग्री एक बच्चे के करियर में बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालती है। उसका पूरा करियर का बिगड़ना और बनना उस डिग्री के ऊपर डिपेंडेंट होता है। तो ऐसा क्या रूल आ गया है जिसकी वजह से वो डिग्री ही खतरे में पड़ सकती है? बने रहिए मेरे साथ, वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिए ताकि आपको सारे पॉइंट एकदम क्लियर हो जाएं, आपको किसी भी तरह के डाउट्स ना रहें, जिससे कि आप किसी भी प्रकार की गलतफहमी में ना रहें और ये रूल हम समझते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैंने अपनी वेबसाइट पे भी डाल रखा है और साथ में मैं आपको इसकी जो बार काउंसिल की ऑथेंटिक वेबसाइट है वहाँ से भी मैं ये सारे रूल्स आपको बताने जा रहा हूँ। हाल ही में Bar council of India ने जो चार नए नियम निकाले हैं जिससे लॉ स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ गए हैं। इन नियमों के अनुसार किसी भी प्रकार की गलती होने पर आपकी डिग्री तक छीनी जा सकती है। नए दिशा निर्देश जो हैं वो बार काउंसिल का मुख्य उद्देश्य क्या है इसके प्रति कि शिक्षा जो है, जो लॉ स्टूडेंट्स की जो पढ़ाई है उसमें सुधार लाना है। जिस लेकिन इस तरह की जो ये चार नियम आ गए हैं, जो रूल्स आ गए हैं, इससे लॉ स्टूडेंट्स में एक मेंटल प्रेशर देखा जा सकता है। हर छात्र को यह सुनिश्चित करना होगा कि वो इन नियमों का पालन करे, अन्यथा उसकी पूरी की पूरी मेहनत पे पानी फिर सकता है। अब छात्र सिर्फ परीक्षा में अच्छे अंक ही हासिल नहीं करेंगे, बल्कि नियमों के पालन करने में उनका ध्यान रहेगा, जिससे कि उनकी स्टडी इम्पैक्ट हो सकती है और समय रहते वो इन सारे नियमों का पालन करें, ऐसा कॉलेज को भी सुनिश्चित करना होगा।
तो Bar council of India ने लॉ स्टूडेंट्स को कुछ गाइडलाइन दी हैं जिन्हें उनको फॉलो करना ही पड़ेगा। लॉ छात्रों के लिए दिशा निर्देश, डिग्री प्राप्त करने से पहले ये आवश्यक जानकारी है जो आपको देनी बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ जो लॉ की डिग्री है वो खतरे में पड़ सकती है और Bar council of India आपकी डिग्री को रुकवा सकता है, आपके रिजल्ट तक को वो यूनिवर्सिटी से रुकवा सकता है। तो क्या है वो गाइडलाइन जो स्टूडेंट्स को फॉलो करनी है, बार काउंसिल ने क्या नए नियम निकाले हैं? तो सबसे पहले है, law students are not now required to disclose any case registered against them. यानी कि सबसे पहली चीज़ तो ये है कि कोई भी क्रिमिनल केस है अगर लॉ स्टूडेंट्स के ऊपर, तो वो उन्हें डिस्क्लोज करना पड़ेगा। किसी भी तरह का केस है पेंडिंग उनके अगेंस्ट तो वो डिस्क्लोज करना पड़ेगा और उनको एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, ट्यूशन में वो केस डिस्क्लोज करना prior to obtaining their final marksheet and degree. This include the information about the registered F I R. अगर कोई एफ I R register हुई है तो उसके बारे में बताना पड़ेगा। कोई क्रिमिनल केस है आपके अगेंस्ट तो वो बताना पड़ेगा। किसी प्रकार का अगर कोई कन्विक्शन हुआ है, एक्विटल हुआ है, वो बताना पड़ेगा। अगर आप ये बताने में फेल हो जाते हैं तो this information will lead to disciplinary action including withholding of their degree. ये डिसिप्लिनरी एक्शन में आएगा। तो डिसिप्लिनरी एक्शन कहीं पर भी बहुत बड़ा एक्शन होता है और वो एक्शन डिग्री तक होल्ड करा सकता है आपकी। The educational institute will be responsible for forwarding this information to the Bar Council of India and must await its decision before issuing the final mark sheet and degree. Educational institutions को वेट करना होगा और स्टूडेंट्स की इंफॉर्मेशन प्रॉपर तरीके से B C I को बताना पड़ेगा। अगर ना बताने की दिशा दशा में उनकी डिग्री तक होल्ड की जा सकती है। This measure is a part of the B C I initiative to uphold the ethical standard in the legal professional. Legal professional में एथिकल स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए अब यह ज़रूरी बताया गया है। ठीक है, तो अब हम इनके नियमों को सबसे पहले जो फर्स्ट रूल है उसको देखते हैं, जो कि बायोमेट्रिक attendance के बारे में है। अब ये बायोमेट्रिक का बड़ा खेल हो गया है। पहले मैंने एम्प्लॉयमेंट में पढ़ा था कि बायोमेट्रिक का होता था, अब attendance में बायोमेट्रिक का खेल आ गया कि बायोमेट्रिक attendance होनी चाहिए। इसकी जगह पे दोस्तों मेरे हिसाब से इसकी जगह पे जो म्यूट कोर्ट है, कॉलेज वाले म्यूट कोर्ट भी कम कराते हैं और वे प्रैक्टिसिंग प्रैक्टिसिंग जो है दिखाते हैं कि ये प्रैक्टिस इतनी होनी चाहिए स्टूडेंट की, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, ना कि बायोमेट्रिक। बायोमेट्रिक से क्या ये कोई आप जॉब थोड़ी करने जा रहे हो कोई बायोमेट्रिक, लेकिन फिर भी बार काउंसिल का अपना नियम है। देखो एक चीज़ मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इसको अदरवाइज़ मत लीजिएगा। मेरे हिसाब से ये कोई गवर्नमेंट जॉब तो लग नहीं रही है आपकी। लॉ लॉ जो कर रहे हो आप, ये this is not a government job, government job नहीं लग रही ना, कोई सरकार की तरफ से आपको पैसा नहीं दिया जा रहा है लॉ करने का। जब आपको कोई पैसा ही नहीं मिल रहा है तो एक इसमें अलग से क्रिटिकलिटी बढ़ाने की इतनी ज़्यादा ज़रूरतें क्यों हैं? आखिरकार स्टूडेंट पे इतना प्रेशर क्यों डाला जाए? क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि इससे जो भी लॉ स्टूडेंट होते हैं वो स्टडी के दौरान अगर वो कोई पढ़ा लेते हैं या ट्यूशन पढ़ा लेते हैं या इस तरह का कोई अपनी अर्निंग का सोर्सेस करते हैं, तो ये प्राइवेटाइज सोर्सेज जो हैं वो ना करके अब जो है वो बायोमेट्रिक और इन सब चीज़ों में पढ़ेंगे तो उनका काफ़ी ज़्यादा टाइम किल होगा मेरे हिसाब से। और उनकी जो कई कई बच्चे तो ऐसे होते हैं जो जिनकी स्थिति बहुत कमज़ोर होती है, जिनकी जो फैमिली बैकग्राउंड होता है वो वीक होता है, जिसकी वजह से उन्हें पार्ट टाइम कुछ इनकम भी करनी पड़ती है, तो वो पार्ट टाइम इनकम भी करते हैं। तो इसके लिए पिछली बार जो है वो उसके क्वेश्चन लगाए गए थे कि कैसे मतलब ये पार्ट टाइम जो है जॉब ये चीज़ें अलाउड होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। अब ये विषय तो Bar council का है और सरकार का है, लेकिन मेरे हिसाब से जो भी रेगुलरिटीज़ होती हैं, जो भी चीज़ें होती हैं, वो स्टूडेंट ही क्यों झेले। सारी चीज़ें स्टूडेंट के ऊपर डाल दी जाती हैं और ये होता है कि भाई ये रूल आ गया, वो रेगुलेशन आ गया, ऐसा आ गया, वैसा आ गया। और यही डिफरेंस एक इंडियन मतलब इंडियन स्कूल और इंडियन एजुकेशन में है, और यही डिफरेंस फॉरेन इंस्टीट्यूशंस में लोगों को डिफ़र करता है। उनको कोई मतलब नहीं है आप कहाँ कर रहे हो काम, कहाँ नहीं कर रहे हो। ए, वो कोई बेड़ियाँ नहीं लगाते हैं आपके पैरों में कि आप यहाँ मत जाइए, आप वहाँ मत जाइए, ये मत कीजिए, वो मत कीजिए। आपको जो बेड़ियाँ लगती हैं वो आपके एग्ज़ाम में लगती हैं। फाइनल एग्ज़ाम में आप क्लियर हो तो आप जो है उनके हिसाब से बेस्ट हो, इसलिए वो and there is a basic difference between the syllabus as well. अब आप बताइए एल एल बी की डिग्री में आपको जो सिलेबस पढ़ाया जाता है वो कितना ऑथेंटिक है, उससे आप जो है प्रैक्टिकल में कितना आ, सही जा पाते हैं। मतलब अगर आप प्रैक्टिस में जाते हैं, प्रैक्टिसिंग लॉयर बनते हैं, तो आप क्या प्रैक्टिस प्रैक्टिसिंग लॉयर में आप डेली रूटीन में चीज़ों को फिर सीखना शुरू करते हैं। उसमें से भी पाँच छः साल लॉयर जो है, बेसिक एलिमेंट्री लॉयर जो हैं, वो अपने आप को किसी पोजीशन पे खड़ा नहीं पा पाते हैं। तो ये ये डिफ़िकल्टी इसकी नहीं है कि बायोमेट्रिक सिस्टम होना चाहिए, डिफ़िकल्टी सिलेबस की है, ये चेंज होना चाहिए। मेरे हिसाब से सिलेबस जो है उसको चेंज हो करके काफ़ी ज़्यादा इस तरह से होना चाहिए कि वो काफ़ी स्टार्टिंग में ही बच्चे से ये पूछना चाहिए कि आपको क्रिमिनल की तरफ आपका अटेंशन है या फिर आप सिविल की तरफ आपका अटेंशन है। तो ये लॉ की डिग्री ही क्रिमिनल और सिविल इस तरह से देनी चाहिए, ताकि अब ऐसा नहीं कि आप jack of all knowledge of nothing वाली की सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। जी, ये फिर भी मैं एक बार फिर कहना चाहता हूँ कि मेरी पर्सनल ओपिनियन है और ये जो रूल रेगुलेशन है Bar council के हैं।
और इस पर मैं मतलब केवल ओपिनियन ही दे सकता हूँ और आपके ओपिनियन कमेंट बॉक्स पर ले सकता हूँ। अब दूसरा ओपिनियन है इनका सी सी टी वी सर्विलेंस का कि सी सी टी वी सर्विलेंस होनी चाहिए। अब देखो लॉ कॉलेज में ये सी C T V surveillance C C T V surveillance college के बाहर ठीक है, कॉलेज के इधर उधर ठीक है, लेकिन आप क्लासों में सर्विलेंस लगेंगे और पूरी साल जो है वो प्रोफेसर्स का ध्यान होगा कि वो सी सी टी वी कैमरे की जो फुटेज है वो प्रॉपर तरीके से रखी जाए। उसका एक खर्चा जो है वो बढ़ेगा कॉलेज पर, कॉलेजों की तरफ से, और वो इसी सब में चीज़ों में लगे रहेंगे। लेकिन इससे कोई बहुत मोटा मोटा फ़ायदा मुझे लगता नहीं कि होता हुआ दिखेगा लॉ स्टूडेंट्स के, अनटिल अनलेस उनको कोई बेसिक हेल्प कर प्रोवाइड करी जाए, लाइक वो गवर्नमेंट से कोई स्टाइपेंड स्टाइपेंड मिले उन्हें पढ़ने का, या उन्हें कोई इस तरह की चीज़ दी जाए जिससे कि उनकी स्टडी में हेल्प हो। अदरवाइज़ मुझे मतलब इन रूल्स में बहुत ज़्यादा कोई फ़ायदा नुकसान दोनों नहीं दिखता, क्योंकि ये इंडियन सिस्टम ऐसा ही है शुरू से। अगर आप पढ़ोगे तो आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन लोगे वो यही सिचुएशन है, आपकी attendance ठीक नहीं है, आप attendance ठीक करिए, आप ये करिए, आप क्लास में रेगुलर नहीं है, आपको इंटरनल मार्क्स दिए जाएंगे, इसीलिए इंटरनल होता है। अगर वो प्रॉपर फॉलो होगा तो attendance अपने आप रेगुलेट हो जाएगी, ये सब करने की जरूरत नहीं है। लेकिन बात यह है कि भरोसे की कमी, और ये भरोसे की कमी किस में है, Bar council of India को आप पे भरोसा ही नहीं है कि आप अच्छे से डिग्री कर सकते हो, या आपको मतलब स्टूडेंट जो है वो अपने आप पे भरोसा नहीं कर पा रहा है कि उसे वो लॉ डिग्री कर रहा है तो वो वाकई में कुछ अच्छे के लिए कर रहा है, वो अपना प्रोफेशन को सही से अपनाएगा नहीं। अब एक बात मेरी बताइए, आप किसी मोटर गैराज में काम करने जाते हैं, मोटर गैराज में काम करने जाते हैं तो क्या आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये कहने कह के पूछ पूछ के जाते हैं कि आप आप मोटर गैराज में काम करने जा रहे हैं तो ये गाड़ियों के जो क्लच हैं वो वो आप यूज़ करेंगे तो ये इसमें मेरे मेरे पास कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, मेरे पास ये मैं एजुकेशन की डिग्री है, मेरे पास ये, आप मुझे जाके मोटर को हाथ लगाने दीजिए। तो ऐसे तो नहीं होता ना, मतलब इस तरह से लॉ कॉलेज में आप डिग्री पढ़ रहे हो, ये Bar council का काम नहीं है कि आपको डिग्री आपकी चेक करना, कि आपके प्रॉपर तरीके से C C T V surveillance check करना, कि आपके स्टूडियो सिस्टम स्टूडियो सिस्टम में घुसना, कि आपकी एजुकेशन सिस्टम में घुसना। ये Bar council का काम मेरे हिसाब से नहीं होना चाहिए कि आपके एकेडमिक इंटीग्रिटी को चेक करना। हाँ, एक काम हो सकता है कि आपकी ऊपर किसी भी प्रकार की आ, किसी भी प्रकार की आपके ऊपर क्रिमिनल लाइबिलिटी तो नहीं है, आपराधिक बैकग्राउंड तो नहीं है, इस टाइप की चीज़ें चेक करने का है। लेकिन academic integrity, academic C C T V surveillance, biometric integrity, जैसे कॉलेज में आप लोगों ने देखा वो दो तरीके के लोग होते हैं, एक होते हैं खाली attendance मेंटेन करने में रहते हैं, वो कहते हैं यार दूसरा नहीं आता। तो इस तरह से एक तरह का एक डिवीज़न क्रिएट होता है स्टूडेंट्स के बीच में कि यार वो तो आता नहीं, मैं आता हूँ, लेकिन तुम्हें नहीं पता जो नहीं आता है वो घर में कितना पढ़ता है, studying lot and professional studies भी वो करता है, वो उसको प्रोफेशनल तरीके से पढ़ा। हो सकता है वो ना आकर के म्यूट कोर्ट गया हो या वो ना आकर के हाई कोर्ट चला गया हो, वो देख रहा हो कि यार कैसे स्टडी होती है, हाई स्कूल के मतलब हाई कोर्ट के वकील कैसे आर्गूमेंट करते हैं, वो उनकी थीसिस पढ़ रहा हो, उनको सोच रहा हो, तो हर कुछ कहा नहीं जा सकता। अब एजुकेशन के लेवल को इस तरह से बाउंडेड किया जाएगा तो मैं इसमें मतलब मेरे पास कोई आंसर नहीं है इन सब चीज़ों का। एम्प्लॉयमेंट रिस्ट्रिक्शन है कि अगर कोई जॉब में है, सर्विस में है, बिजनेस में है तो अपना एल एल बी कोर्स जो है, देखो ऑटोमेटिक सी बात है यार, ये भी रिस्ट्रिक्शन मेरे को समझ में नहीं आती कि अगर आप किसी प्रकार की जॉब में हैं और आप किसी क्लाइंट को डील कर रहे हैं तो आप कैसे कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे यार। किसी कोई क्लाइंट है वो आपकी अपनी समस्या बता रहा है, आप वो समस्या आप ना सुन करके आप किसी अपनी जॉब की समस्या में बिजी हैं, तो ऐसा नहीं होता। और आपके अंदर भी इतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा। जज साहब जो बैठे होते हैं उनको फेस करना ही एक चैलेंज होता है नए स्टूडेंट्स को। अब उस इस तरह के नियम ला करके नए स्टूडेंट को बिल्कुल एक तरह से न्यायिक व्यवस्था से ही हटाने वाली बात है कि वो बिल्कुल करेज ही ना कर पाए कि हाँ अब भाई देखो अर्निंग का सोर्स जो है मेरे हिसाब से तो फिर इसमें ये भी दे देना चाहिए Bar council को कि पाँच हज़ार रुपये या छः हज़ार रुपये का महीने का हम स्टाइपेंड भी देंगे उन वकीलों को जिनकी जॉब नहीं लग रही है। तो तो ये नियम मुझे ठीक लगते हैं, लेकिन चलिए कोई नहीं, ये नियम है और नियम मुझे डिस्कस करने थे, मैंने कर दिए। बाकी ये देख लीजिए, implementation of criminal background check system, declaration regarding the simultaneous simultaneous degree and regular academic program, employment status, attendance compliance and biometric attendance, installation of C C T V cameras in all centers of legal education। तो देखो अब यह है रूल है, रूल है तो फॉलो करना है। तो ये बहुत तगड़ा रूल आ गया है जो मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा एक तरह से आ, मतलब टफ रूल आ गया है लॉ स्टूडेंट्स के लिए कि implementation of criminal background check system, ये law bar council criminal background check system implement करने जा रही है। तो अब लॉ स्टूडेंट को ये ध्यान रखना पड़ेगा कोई उनके ऊपर झूठा केस ना लगा दे, कोई झूठी एफ I R ना करा दे, कहीं उनका गलती से एफ I R में नाम ना लिखवा दे। तो इस तरह से डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी, अगर कहीं से हो भी गया गलती से तो आपको डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी, क्योंकि लॉ का जो जीवन होता है वो सार्वजनिक जीवन होता है, वकीलों का जीवन एक सार्वजनिक जीवन होता है जिसमें वो लोगों की समस्याओं को सुनते हैं, तो कई बार वो ऐसे चपेटे में आ जाते हैं। तो मेरे अब अनुरोध है कि यार अपन अपनी लोग डिग्री बचाओ तुम लोग और चपेटे में ना हो किसी तरीके के, जिससे कि क्या होगी भाई चार साल तीन साल तुम्हारे निकल जाएं, लॉ की डिग्री तुम्हें मिल जाए और उसके बाद जो है Bar council से पूरा आपको जो है सी ओ पी वगैरह मिल जाए, आपका ए आई बी क्लियर हो जाए, तो उसके बाद ही आप ये सब काम कीजिए। मतलब जो है लोगों की ज़्यादा मतलब एक ठीक है उतने हद तक ठीक है कि आप लॉयर हो, आप बीच में इंटरवीन करिए, लेकिन ऐसा इंटरवीन ना करिए कि आपके ऊपर ही केस बन जाए उल्टा, क्योंकि कई बार झूठे केस भी बनाए जाते हैं। ठीक है, तो अब उसमें क्या कर सकते हो, किसी के कोई मैं मेंटल में तो गुस्सा नहीं है। और ये आइडियल सिस्टम ये सोचा जा रहा है, वो जो उस तरह का तो बहुत असंभव है इंडिया में, आपको पता ही है सब, खैर ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। तो ये to the vice chancellor, registrar of university centres of legal education issuing the law degree, जो लॉ डिग्री हो, इशू करते हैं, वाइस चांसलर हो गए, यूनिवर्सिटी के लेक्चरर हो गए। अच्छा ये वो वाली बात नहीं करते हैं इसमें कि भैया डिग्री लेने भी जाओ तो इतनी आसानी से डिग्री भी नहीं मिलती है, समझ गए।
मैं आप लोग समझ रहे होंगे जो मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो Dean faculty of law, principal, head department of law, college centres of legal education, all degree students. Subject क्या है? Implementation of criminal background check system. आप अपने अच्छी criminal background check check system implement कीजिए। तो पहले सिस्टम इंप्लीमेंट का वेट करिए, सिस्टम इंप्लीमेंट तो करिए। Declaration regarding the simultaneous degree, regular academic program, employment status, attendance, compliance, biometric attendance, installation of C C T V cameras in all centers of legal education. अभी एक आदमी काम ही होगा ये सब चेक करना। The Bar Council of India in response to judicial reservation regarding the need of monitor the attendance system by attendance system का monitoring जरूरी हो गया है। Attendance compliance होनी चाहिए। सबसे सबसे पहला जो रूल है वो क्रिमिनल बैकग्राउंड चेक होना चाहिए कि जैसे भी upheld the ethical standard of legal law student must maintain the clean criminal record. All law students are now required to declare ongoing F I R, criminal cases, convictions, acquittal before the issuance of their final marksheet and law degree. देखो अब ये बहुत ज़रूरी हो गया, आपको अपने क्रिमिनल बैकग्राउंड को बताना पड़ेगा। तो क्या होगा इसमें, क्या होगा, इंक्लूडिंग the without fine, तो उसके बगैर आपको मार्कशीट और फाइनल ईयर की मार्कशीट तक, डिग्री तक रोकी जा सकती है। All such case must be reported to the B C I via email. अब इन्होंने कितना आसान तरीका जी मेल डॉट कॉम दिया है। बी सी आई का भी अपना खुद का ईमेल होना चाहिए ना, B C I info twenty one at the rate Gmail dot com, subject to the line criminal background check. देखो यार, इससे तो ये हो सकता है कि किसी की भी डिग्री और किसी की भी मार्कशीट होल्ड की जा सकती है, ठीक है। तो इसलिए जो है बार काउंसिल ने एक नया नियम निकाल दिया है। अब साइमल्टेनियस डिग्री नहीं होनी चाहिए भाई, ये नियम तो हर कॉलेज में पहले से ही है कि साइमल्टेनियस डिग्री इंडिया में आप नहीं कर सकते हो। And according with chapter two rule six जो है, एक नया रूल डाला है चैप्टर टू में इन्होंने, six legal education rules of legal education two thousand eight के एक नया chapter chapter two rule six के हिसाब से students prohibited from pursuing more than one regular degree program simultaneously. Law student must declare that they have not pursued any regular। देखो ये क्रिमिनल बैकग्राउंड वाला और ये वाला तो पहले से ही रूल था, ठीक है, और एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वाला भी था। Student must declare that they were not engage in any job, service और like this degree unless they have obtained the valid no objection certificate. N O C certificate जो होता है वो कॉलेज से दिया जाता है जो भी लॉ डिग्री करते हैं। अगर एन ओ सी बिना एन ओ सी के आपने डिग्री कर ली है तो आपको यहाँ पे इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। फिर बायोमेट्रिक attendance का है, सी सी टी वी सर्विलेंस का है, वो तो attendance आपकी चेक की जाएगी। इस तरह से ये चारों रूल जो हैं उसकी अंडरटेकिंग आपको इस तरह से देनी पड़ेगी स्टूडेंट के द्वारा कि आपने कोई क्रिमिनल बैकग्राउंड नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। ये अंडरटेकिंग दे के आप जो है अपनी डिग्री ले सकते हैं। तो ये अंडरटेकिंग टेकिंग डिग्री सर्कुलेशन में ये मैं लिंक आपको शेयर कर दूंगा, मेरे थंबनेल में आपको मिल जाएगा, आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। कोई कन्फ्यूज़न हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। साथ ही आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि सारी इन्फॉर्मेशन।